हाल ही में तुम्बड़ फिल्म रिलीज़ हुई। मैं तुम्बड़ का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। बहुत बहुत अच्छे लेवल पे फिल्म बनी थी और मुझे मैसेजेस आते रहते हैं कि जेल वापस आनी चाहिए, न्यूयॉर्क वापस आनी चाहिए, आधे के सरा है, लफंगे परिंदे है और of course you know Johnny Gaddar तो है ही, प्रेम रतन धन पायो। देखने जाए तो मेरी फिल्मोग्राफी में मैं अपने आप को खुश नसीब समझता हूँ कि इतने उम्दा कलाकारों के साथ, इतने अच्छे स्ट्रॉन्ग निर्देशकों के साथ मुझे काम करने का मौका मिला। तो मायावन करके एक मेरी साउथ की बहुत बड़ी एक पैन इंडिया एक्शन फिल्म बन रही है संदीप किशन जी के साथ, वो एक है। गोट्स मेरी वेब शो जो है वो आ रही है। इन दस दिनों का इंतज़ार बेसब्री से रहता है क्योंकि श्रद्धा से मेरी माँ, मेरे पिताजी बप्पा की सेवा करते हैं। उन्हें पता है कि दस दिन हमारे घर के दरवाजे खुले हैं और उन्हें आना ही है। मोहन मोहनथाल तो यानी मेरा एक कंपलसरी ब्लाइंड बोलते हैं ना, जब ताश के पत्ते खेलते हैं तो एक कंपलसरी ब्लाइंड है। तो जित इन दस दिनों में मेरा मोहनथाल कंपलसरी ब्लाइंड है।
It's my pleasure to have someone like I really love him. Neil sir, firstly welcome to Buzzzooka. And ये जो ओकेशन होता है दस दिनों का occasion, it's been like three years I am coming here. Ten days we learn so many things. आप अगर बताना चाहोगे इस दस दिनों में सबसे बड़ी चीज़ आपके साथ क्या हुई?
पहले बात तो शुक्रिया इस बहुत ही प्यार से आपने जो इंट्रोडक्शन किया उसके लिए। Thank you so much and I love you too. Thank you. So दस दिन अगर इसको समराइज़ करना पड़े तो एक घर में नॉर्मली एक शादी होती है, तीन दिन सेलिब्रेशंस होते हैं, तीन या चार। आप मान सकते हैं कि इन दस बारह दिनों में जो हम घर में सेलिब्रेट करते हैं, ऐसे मानिए कि घर में तीन शादियां हो रही है, उस पैमाने पे यहाँ पे सेलिब्रेशंस होते हैं। इन दस दिनों में कम से कम एक मॉडेस्ट मिडिल क्लास फैमिली के घर में, जैसे आप घर का साइज़ जानते होंगे, बट हमारे घर की दीवारें बड़ी हो जाती हैं, दरवाज़े बड़े हो जाते हैं और कम से कम हज़ार लोगों की का फुटफॉल इन दस दिनों में होता है। और बहुत हम इन दस दिनों का इंतज़ार करते हैं पूरे पूरे साल भर। मेरी बहनें आती हैं देश विदेश से और you know मेरे मामा, मेरी नानी, मेरी नानी नाइन्टी वन की हैं और दिल्ली से आई हुई हैं और दस दिनों से ले अभी तक उनका पूरा अगर आप देखें कंट्रीब्यूशन रहा है बप्पा की सेवा में। पहली उठ जाती हैं सुबह सुबह और उनकी सेवा में मग्न हो जाती हैं। तो जैसे मैंने कहा कि दस दिन का बहुत you know celebration होता है और एक शादी के पैमाने पे हम लोग कर लेते हैं।
इस बार मैंने एक चीज़ नोटिस की, हल्का सा जो फीट इंक्रीज हुई है, मैं 2022 में देखा था, इस बार काफ़ी फ़र्क है।
हाँ हाँ जी। तो तो हम लोग अक्सर करते क्या हैं कि हर साल जैसे वो छोटे बच्चे बड़े हो रहे हैं तो वैसे हर साल हमारे साथ हमारे बप्पा बड़े होते गए। और इस साल हमने कहा है कि अब बड़े हो गए हैं, he is thirty one years old and now he is at four and half feet, so he will remain at that. अब वो हमने डिसाइड कर लिया है कि कि वो उनकी जो हाइट है अब वो हम सबसे लंबे हो गए हैं। हाँ
मैंने लास्ट टू लास्ट ईयर भी ये सवाल पूछा था, इस बार फिर से आपको ये सवाल पूछता हूँ। हम अपने डॉटर को, योर डॉटर, किस तरह से how do you explain about this festival, importance about this festival, क्योंकि थर्टी वन ईयर्स से चल रहा है, आगे she has to continue this legacy, how do you explain her?
जी। जी। Actually ये चीज़ ना एक एक दिन में सीखी नहीं जाती और सिखाई नहीं जाती। तो मैं तो अपने आप को बहुत ही लकी मानता हूँ कि मेरी बेटी जो है मेरे पिताजी मेरी माँ के सामने उसकी यू नो पैदाइश हुई और उनके साथ परवरिश हो रही है उसकी। तो ये हर दिन जो है एक माहौल देखती है घर पे, आरती, पूजा, मेहमान आना और you know खाना परोसना, सेवा करनी हमारी भगवानों की, रियाज करना मेरे पिताजी के साथ। तो अब छः साल से ऑफ कोर्स जिस स्केल पे और जिस पैमाने पे हम Ganpati Bappa के इस सेलिब्रेशन को मनाते हैं तो वो तो देख ही रही है। और आज के बच्चे बड़े स्मार्ट होते हैं, बहुत उनको सिखाना कुछ नहीं पड़ता, वो ऑटोमेटिकली अपने आप ही जो है सब कुछ सीख लेते हैं और और ऑब्जर्व कर लेते हैं। तो आपको बस थोड़ा ध्यान रखना चाहिए कि आप उनके सामने कर क्या रहे हैं। ऑफ कोर्स गाइडेंस होता है कि अगर जैसे दिया हो या कुछ चीज़ें होती है तो थोड़ा बहुत पहले बताना होता था, क्योंकि क्यूरियोसिटी होती थी। अखंड जोत होता है तो अखंड जोत एक बार मेरे छोटे नेफ्यू ने जाके अखंड जोत का जो ऊपर का लिड है वो एक बार पकड़ लिया था, उसे एहसास नहीं हुआ कि बहुत गर्म होता है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें एक्सपीरियंस से बच्चे सीख ही जाते हैं, उनको ज़्यादा सिखाना नहीं होता। देखो आ गई दौड़ते हुए, आओ इधर आओ, आपने नाम लिया और आ गई यहाँ पे। Okay, she can, but you come here, come here, come here, come here one minute. Nurvi, come here one minute. Quickly come and say Ganpati Bappa Morya.
Ganpati Bappa.
Ganpati Bappa Morya.
Morya. <laughs> Thank you.
Bye bye.
Bye. Thanks.
और एक बात जो मैं नोटिस कर रहा था, जिस तरह से आप फैमिली मेम्बर्स, ये जो समय रहता है काफ़ी इम्पोर्टेंट हो जाता है, सब लोग मिलते हैं, रीयूनियन होता है, पूरे साल वेट करते हैं हम, ये रीयूनियन मोमेंट किस तरह से रहता है?
हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल। आई थिंक सिर्फ मुकेश फैमिली को ही नहीं बट एक्सटेंडेड मुकेश फैमिली और उन सारे दोस्तों को इन दस दिनों का इंतज़ार बेसब्री से रहता है, क्योंकि पहली बात तो बप्पा का आशीर्वाद और दूसरी बात वो भी जानते हैं कि किस प्यार से, किस श्रद्धा से मेरी माँ मेरे पिताजी बप्पा की सेवा करते हैं। दस दिनों में मेरे माँ मेरे पिताजी घर से बिल्कुल निकलते ही नहीं, और हमें थोड़ी हल्की छूट दी है कि जाके you know family को रिप्रेजेंट कर लो। बट तो जहाँ जहाँ हमें इनकी कृपा से न्योता आता है तो शायद you know family को रिप्रेजेंट करने हम पहुँच जाते हैं। बट क्योंकि मम्मी और पापा घर पे रहते हैं तो फैमिली और सारे दोस्तों को भी एक कंफर्ट होता है कि हाँ दस दिन निशी nitin और बच्चे हैं जो वो घर पे मिलेंगे। और I feel it's सबका इंतज़ार रहता है कि हम भी इस सेलिब्रेशन का एक हिस्सा हैं। कल हमारे घर पे कुछ मेहमान आए थे, उन्होंने यही चीज़ इनफैक्ट दोहराई थी कि you know अब तो ऐसा हो गया कि इनविटेशन भी हम नहीं देते। उन्हें पता है कि दस दिन हमारे घर के दरवाजे खुले हैं और उन्हें आना ही है।
Yes.
तो I think that is the most touching thing for anybody to feel so connected to the Mukesh family. Bless us and bless of course our our small modest home, but more importantly take Bappa's blessings.
Being a Gujarati Mohanthal is also my favourite. आपने इस बार कितनी कितनी बार चखा? And sweets diet is also important and this festival is also important.
तो Mohan Mohan थाल तो यानी मेरा एक कंपलसरी ब्लाइंड बोलते हैं ना, जब ताश के पत्ते खेलते हैं तो एक कंपलसरी ब्लाइंड है।
हाँ।
तो जित इन दस दिनों में मेरा मोहन थाल कंपलसरी ब्लाइंड है कि हर थाली में जब खाना परोस के आता है तो पहला मीठा जो है मोहन थाल तो होता ही है मेरे, और उसके साथ साथ फिर जो बाकी मीठा बनता है वो भी चखने के तौर पे मैं चख ही लेता हूँ। <laughs>
Upcoming projects की मैं बात कर नहीं करूँगा क्योंकि मैंने अब भी सुना, बट एक सवाल मैं पूछूँगा क्योंकि it's a trend of re release. कौन सी ऐसी मूवी है, मुझे एक मूवी ऐसा लगता है कि री रिलीज़ होनी चाहिए पर्दे, बड़े पर्दे पे, आपको कौन सी लगती है आपकी कोई मूवी जो री रिलीज़ होनी चाहिए?
Johnny Gaddar. I think Johnny Gaddar एक ऐसी फिल्म है, मैं ऐसे ही सोच रहा था इनफैक्ट हाल ही में तुम्बड़ फिल्म रिलीज़ हुई, मैं तुम्बड़ का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, बहुत बहुत अच्छे लेवल पे फिल्म बनी थी, बहुत अच्छे से फिल्म बनी थी। और you know एक ऑडियंस के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप कहें तो मैं ज़रूर मानता हूँ कि ये ये एक ऐसी फिल्म थी जिसको पूरा श्रेय मिला नहीं उस समय, और जब रिलीज़ हुई तो बहुत अच्छा लगता है कि उसके सक्सेस को देखते हुए अभी जो तुम्बड़ कर रही है बॉक्स ऑफिस पे। पर जॉनी गद्दार एक ऐसी फिल्म है जो एक कल्ट फिल्म है मेरी, और जो आज भी उसके बहुत सारे फैंस हैं और चाहने वाले हैं। वैसे तो बहुत टचवुड भगवान की दया से बहुत सारी ऐसी फिल्में, न्यूयॉर्क है, लफंगे परिंदे, आप आप न्यूयॉर्क कहते हैं, तो ऐसे बहुत सारी है।
एक मैं, आप अगर मुझे पूछते तो मैं न्यूयॉर्क ही कहता।
और मुझे मैसेजेस आते रहते हैं कि जेल वापस आनी चाहिए, न्यूयॉर्क वापस आनी चाहिए, आधे के ज़रा है, लफंगे परिंदे है, और of course you know Johnny Gaddar तो है ही, प्रेम रतन धन पायो देखने जाए तो मेरी फिल्मोग्राफी में मैं अपने आप को खुश नसीब समझता हूँ कि इतने उम्दा कलाकारों के साथ, इतने अच्छे स्ट्रॉन्ग निर्देशकों के साथ मुझे काम करने का मौका मिला। अब उम्मीद कर रहा हूँ जो रिलीज़ हो रही हैं, एक दो फिल्में हैं और एक वेब शो, और उम्मीद कर रहा हूँ कि वो भी पसंद आए। थोड़ा मुश्किल माहौल है कि क्या चुने क्या नहीं चुने, कहाँ आनी चाहिए, कैसे आनी चाहिए, बट मैं जानता हूँ कि ऑडियंस निराश नहीं होगी।
ऐसा कहना भी है कि एक बहुत बड़ी सीक्वल में आप हिस्सा हो एज अ विलन, कितनी सच्चाई है?
अ, वो तो मैं अब बोल ही सकता हूँ क्योंकि उसके बारे में तो शायद पता ही है। एक मायावन करके एक मेरी साउथ की बहुत बड़ी एक पैन इंडिया एक्शन फिल्म बन रही है संदीप किशन जी के साथ। तो वो फिल्म जो है अ, अ, अभी तीन लैंग्वेजेस में है, हिंदी, तेलुगु, तमिल। वो एक है। गोट्स मेरी वेब शो जो है वो आ रही है बहुत जल्द, दिसंबर बारह दिसंबर रिलीज़ होगी। जैकलीन फर्नांडिस जी, बमन ईरानी सर, सिद्धार्थ निगम, सुमेध, शहजान पदमसी, बहुत सारे वापस उम्दा कलाकार उस शो में में भी है। अभिषेक शर्मा जी उसके निर्देशक हैं। और बस उम्मीद कर रहा हूँ कि सभी के सामने जब आए उन्हें पसंद आए। लिखी बहुत अच्छी गई है, बहुत अलग किरदार है। आदित्य भट्ट जी हैं जो जियो क्रिएटिव लैब्स के, उन्होंने ये शो को लिखा है, क्रिएटर है शो के, और सागर ठक्कर जी जो हैं इसके प्रोड्यूसर हैं। और बहुत दिल से सभी ने बहुत मेहनत की है, बड़े पैमाने पे शो बनाया है। और म्यूज़िकल एक पहला ऐसा म्यूज़िकल और ड्रामा शो है जो मैं कह सकता हूँ, जो उम्मीद कर रहा हूँ कि लोगों के दिलों तक छू जाए। जी।
Thank you so much sir, अक्सर आप ऐसे बुलाइए, हम आते रहेंगे आपके घर पे।
आपका घर है और हमेशा ये घर के दरवाजे आप लोगों के लिए खुले हैं।
Thank you so much sir.
So much.
Ganpati Bappa.
Ganpati Bappa Morya, Ganpati Bappa.